संस्कृत सिक्षय विभागह राजस्थान सर्वकारह प्रस्तोता अनिलकुमारह सोनी प्राध्यापकह विद्यार्थिनह कनिष्ठोपाध्य कक्षयाम अहम अनिलकुमारह भावताम स्वागतम करोमि कनिष्ठोपाध्य कक्षयाम साहित्य शास्त्रे काविश शास्त्रा लोकह प्रथमो भागह इती नाम पुस्तकम अस्ति अश्य पुस्तकष्य अध्यवयम प्रिष्ट संख्या सप्त सप्तती ही अश्ट सप्तती ही चव पठिश्यामह महाकवी कालिदास विर्चितम रगुवंशम महाकाव्यम प्रथम सरगह विद्यार्थिन भावतां पाठिक्र में कावशास्त्रा लोके रगुवंशम महाकाव्यष्य प्रथम सरगह अस्ति अश्य प्रथम सरगश्य स्लोकह तृतिय अध्यवयम प्रथिश्यामह अस्मिन स्लोके किमस्ति प्रसंगे पठामह अस्मिन स्लोके महा कवी ही काली दासह महा कावे रचना सामर्थ्यम मै कुतह इती विलिख्य स्व विनम्रता प्रदर्शयती महा कवी काली दासह अस्मिन स्लोके स्व विनम्रतां प्रदर्शयती मंदह कवीयशह प्रार्थी गमिश्याम उपहश्यताम प्रांसुलभ्वे फले लोभाद दुदबा हो रिवामनह प्रुनरेक वारम पदच्छेद पठामी मन्दह कवी यशह प्रार्थी गमिश्यामी उपहश्यताम प्रांशु लभ्भे फले लोभाद उदबाहु इव वामनह आहूं वदामी प्रतमम अनंतरम भवंतह वदन्तु मन्दह कवी यशह प्रार्थी गमिश्याम उपहश्यताम प्रांशु लभ्भे फले लोभाद उदबाहु इव वामनह पुनरेकवारं वदामी अवदाने न सुरुयन्ताम मन्दह कवी यशह प्रार्थी गमिश्याम उपहश्यताम प्रांशु लभ्भे फले लोभाद उदबाहु इव वामनह अन्वयह मन्दह कवी यशह प्रार्थी गमिश्याम पदार्थः अस्तियस्मागम पार्षवे अत्र हिंदी अर्थमस्ति शब्दाना प्रश्यामा मन्दह अर्थात अल्प बुद्धी मन्दमती जो कम बुद्धी मान हो उसके लिए मन्द शब्द का प्रियोग होता है कवी यशह प्रार्थी काव निर्मान से होने वाला यश अर्थात कवी के रूप में यश प्रार्थी का इच्छुक कालिदा स्वयम के लिए कह रहे हैं प्रांसु लभ्वे उन्नत पुरुसको प्राप्य फले फल की और लोबहत लोब से उदबाहु हूँ उपर हाथ उठाते हुए अपने हाथों को उपर उठाते हुए वामन बोने पुरुस के समान उपहस को प्राप्त होना गमिश्यामी प्राप्त करूँगा बोना पुरुस कौन? लगू काया पुरुशह वामन भावती जिसकी छोटी काया हो अर्था छोटा शरीर हो उसके लिए वामन शब्द प्रिप्थ हुआ है हिंदी अर्थ अस्ति पठामी मैं मंद मती महा कवियों की कीर्थी का अभिलाशी हूँ किन्तु लंबे मनुश्यों के द्वारा पाने योग्य फल की और लोब से उपर की और हाथ उठा कर छोटे कदवाले वामन पुरुष के समान उपहश्यता को प्राप्त होंगा इस प्रकार के कथन से महा कवि कालिधास ने पुनह विद्याददाते विनयम इस उक्ति को चरितार्थ किया उक्त स्लोक में वस्तुतह महा कवि कालिधास अपनी विनमरता को प्रदर्शित करते हैं और रगुवंश की सिष्ठता को बताते हैं व्याख्या पर्याय पदानी मंदः मंदः इत्युक्ते अल्प बुद्धी युक्तः कवी यशः और थात कवी भी ही कावे निर्माणेन प्राप्तम यदिदम यशः तत कवी यशः प्रार्थी इत्युक्तः प्रांशु लभ्य उन्नत पुरुष प्राप्ति योग्य प्रांशु अर्थात उन्नत फले आमरादी फले विशः लोभात फल ग्रहन अभिलाशाद उदबाहु उर्धो अस्त हो वामनह लगुकाय पुरुष हो वामनह अर्थात लगुकाय पुरुष हो इव यथा उपहास शताम उपहास विशायताम गमिश्यामी प्राप्श्यामी परियाय पदानी भावंते सर्वे रेव परियाय पदानाम कंठस्ति करणं कुर्वन्तु भावर्थ विद्यार्थिन अश्य स्लोकष भावर्थम पठामी महा कवि कालिदास स्वियाम विनम्रताम प्रदर्शियन वदती यत अहम मंद मतिही महा पुरुषानाम चरित युक्त रगुवन शस्य वर्णने तथईव उपहश्यताम प्राप्श्यामी यता कश्चित वामन पुरुषह लंबमान पुरुषेन प्राप्यमानम फलं प्राप्तम ओर्धु हस्तम उपहश्यताम प्राप्नोती अन्येशु शब्देशु भावार्थम अहम वदामी सुर्यंताम अवधानेन महा कवेह काली दासह विनम्रताम प्रदर्शयन कथयती किम वदती सह अहम मंदह महनीय चरितस्य रगुवेंशस्य वर्णने तथेव उपहाश्यो भविश्यामी अर्थात उपहाश्यताम प्राप्श्यामी यथा वामना पुरुशह उन्नत पुरुशेन फले प्राप्तम उर्धुहस्तम उपहाश्यो भवती तथेव अहम अपी उपहाश्यताम प्राप्श्यामी एवं विनम्रताम प्रदर्शयती अग्रे सरामः चंदह असमेन स्लोके अनुष्टुप चंदह अस्ती अनुष्टुप चंदह सह अहम पुनरेकवारं वदामी यद्धिपी पूर्वं भवन्ता पठित वन्ता तथा अपी वदामी स्लोके शष्टं गुरुर्जेयं सर्वत्र लगुपंचमं द्विच्चत्तुस्पादयो रस्वं सप्तमं दीर्ग मन्ययो एवं अनुष्टुप चंद सह लक्षणं आम उक्तवान अस्मिन्स लोके उपमा अलंकारह अस्ति उपमा अलंकारष्य लक्षणं भवन्त पंचम मयूखे पठिश्चन्ति भवताम पठ्थ पुस्त के चंद्रा लोक भागे भवन्त पठिश्चन्ति उपमा अलंकारह अस्विन्स लोके उपमा अलंकारह अस्ति विशेशांस्चरह मन्दह कवी यशः प्रार्थी मन्दह अत्र प्रथमा विवक्ति ही एक वचनम कवी यशः अत्रापी प्रथमा विवक्ति ही एक वचनम पुनह प्रार्थी अत्रापी प्रथमा विवक्ति ही एक वचनम अस्ति अग्रे सरामह गमिश्यावी गम धातो हो लिट लगा रहा उत्तम पुरुष एक वचनम उपहश्यताम उपहश्यताम उपउपसर्ग पूर्वक हसदातु अन्यत प्रत्ययः रीहलोल न्यत इती सूत्रेन अन्यत प्रत्ययः पुनह तल प्रत्ययः एवं द्युतिया विवक्ति एक वचनम अत्रास्ति लोभात लोभाः शब्दः पंचमे विभक्ति ही एक वचनम लोभात यथा रामात बहुती तथे यो लोभात पंचमे विभक्ति ही एक वचनम अत्र वामन इती शब्दः आगतवान तो तस्च वामन शब्दः विशये आहम पर्याय रूपेण वदामी खर्वह रस्वस्च वामन इती अमरे अर्थात अमर कोशे उक्तम मस्ति भवन्तह सर्वे अश्य स्लोकष्य व्यक्ष्या स्वपंची काशू लिखित्वा पुनह पुनह अभ्यासम कुर्वन्तो एवन्च अश्य स्लोकष्य कंठस्ति करना मपी कर्तव्यम अयम स्लोकष्य पुनरेकवारम वयम वदामह मंदः कवी यश्य प्रार्थी गमिश्याम्यु पहस्यताम तांशु लब्भे फले लोभाद द्वाहूरे वामना भवन्तह अपी अनुकर्णम कुर्वन्तो आहम वदामी मंदः कवी यश्य प्रार्थी गमिश्याम्यु पहस्यताम प्रांशु लब्भे फले लोभाद उद्वाहूरे वामना संस्कुत सिक्षा विभागह राजस्थान सर्वकारह